सेना के अफसरों पर बूट पॉलिश कराने और कुत्ते टहलाने का आरोप लगाकर खलबली मचाने वाले लांस नायक यज्ञ प्रताप सिंह अब भूख हड़ताल पर बैठ गए। इस बात की जानकारी खुद उनकी पत्नी ऋचा सिंह ने दी है। ऋचा सिंह ने बताया है कि उनके पति ने खाना पीना छोड़ दिया है। यज्ञ प्रताप सिंह को लगातार सेना के अफसर प्रताड़ित कर रहे हैं। ऋचा सिंह ने बताया है कि अधिकारियों ने उनके पति का मोबाइल भी अपने कब्जे में ले लिया है और इस बात से दुखी होकर लांस नायक भूख हड़ताल कर रहे हैं। आपको बता दें कि लांस नायक यज्ञ प्रताप सिंह ने Social मीडिया पर एक वीडियो अपलोड किया था, जिसमें उन्होंने अफसरों पर आरोप लगाया था कि वो लोग सेना के जवानों से अपने घरेलू काम कराते हैं। इसमें जूते पॉलिश कराना और कुत्ते टहलाने से लेकर अन्य घरेलू कार्य शामिल हैं। सैनिक का वीडियो सामने आने के बाद खुद सेना प्रमुख बिपिन रावत ने मीडिया के जरिए सैनिकों को संदेश दिया था कि उनकी किसी भी समस्या का समाधान किया जाएगा। सेना प्रमुख ने ये भरोसा भी दिलाया था कि सैनिक Social मीडिया के बजाय सीधे उनसे संपर्क कर सकते हैं। लेकिन सेना अध्यक्ष के भरोसे के बावजूद आज लांस नायक यज्ञ प्रताप सिंह भूख हड़ताल पर बैठ गए हैं। वहीं जवान की पत्नी ने मांग की है कि उनके पति की बात सुनी जाए। तो लगातार इस मामले में नए नए मोड़ आ रहे हैं और अब आरोप लगाया जा रहा है कि लांस नायक यज्ञ प्रताप सिंह के मोबाइल फोन को सेना के अफसरों ने जब्त कर लिया है। ऐसे में मामला और भी पेचीदा होता जा रहा है। इस मामले से जुड़ी और अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। देखते रहिए DB live.